गाइस यार ऐसा लग रहा है ना कि मैंने आके गलती कर दी है, इससे अच्छा तो आया ही नहीं होता।
अरे यार कैसा दोस्त है आपका, पार्टी के बाद छोड़ने नहीं आ सका।
जानने देना उस बात को, ऊपर से हमारी गाड़ी, उसको भी आज ही खराब होना था।
अरे Franklin भैया अभी हम लोग क्या करेंगे?
मिंचन क्या ही कर सकते हैं, आसपास कोई लिफ्ट ढूंढनी होगी, कोई ना कोई गाड़ी तो यहाँ से गुजरेगी ना। तब तक ध्यान रखो कि आसपास ही रहना, एक तो अंधेरा भी बहुत है।
अरे रुक क्यों गए हो?
अरे मैंने वहां पर चमचमाता कुछ तो देखा।
अरे क्या बात कर रही हो?
हाँ मिंचन वहां कुछ तो है, शायद वो एक गाड़ी है।
अरे तो Franklin भैया हम लोग वो लेकर चले जाते हैं ना।
अच्छा ठीक है, पर जरा पास जाके तो देखे, या आसपास तो सारा भंगार ही पड़ा है, मुझे लगता है वो गाड़ी भी खटारा ही होगी।
अरे खटारा हो तो हो, क्या पता घर तक पहुंचने में मदद कर दे।
हाँ ये बात तो है चॉप, इसलिए तो चेक करने जा रहा हूँ। गाड़ी है तो खटारा, पर मुझे लगता है चल जाएगी। वैसे दिखने में काफी डरावनी लग रही है।
अरे Franklin भैया ये कैसी गाड़ी है?
थोड़ी पुरानी है, बस इससे काम चल जाए, पर पता नहीं किसकी होगी।
अरे जिसकी भी हो, मैं तो बोलता हूँ सुबह आके लौटा देना, फिलहाल यहाँ से इसे लेकर चलो।
ओ भाई साहब इसकी नेम प्लेट देखो, इस पर भी घोस्ट लिखा है। मुझे इस गाड़ी में कुछ गड़बड़ लग रही है।
अरे Franklin भैया गाड़ी में कैसी गड़बड़ हो सकती है, इतना मत सोचो। अरे नहीं नहीं Shinchan भैया कुछ भी हो सकता है। आपने चांद देखा क्या, कितना अजीब लग रहा है। मैं तो बोलता हूँ Franklin भैया यहाँ से चल के ही चलते हैं।
नहीं यार मिंचन चल के तो नहीं चला जाएगा, काफी दूर है अपना घर और इस रोड पर तो एक भी गाड़ी नहीं आ रही है।
तो किसने कहा था पार्टी में आने के लिए, पूरा मूड खराब कर दिया।
चॉप यार बोला ना हो गया, बार बार बोलने से क्या हो जाएगा।
फिर तो Franklin भैया हमारे पास कोई चारा नहीं है, हमें इसे ही लेकर जाना होगा।
मेरा मन भी वही कर रहा है, पर इस गाड़ी को देख के थोड़ा डर लग रहा है।
अरे ऐसा क्या ही हो जाएगा, आपको क्या लगता है इस गाड़ी में कोई भूत वूत है क्या? पता नहीं इतने बड़े होके कैसे डर सकते हो।
अरे पर
अरे परवर कुछ नहीं, जल्दी से गाड़ी में बैठो फिर निकलते हैं यहाँ से। एकदम नॉर्मल गाड़ी तो लग रही है, बस थोड़ी सी पुरानी है।
तू इस पर टैटू वैटू देख रहा है, पता नहीं किस चीज के स्टिकर है ये।
अरे छोड़ो ना, हमें क्या करना है। मुझे तो लगता है इस गाड़ी के मालिक को स्टिकर लगाने का शौक होगा।
ओ भाई साहब
अबे ये रेड लाइट अचानक से कैसे जल गई? अब तो Shinchan मुझे पक्का कुछ गड़बड़ लग रही है, क्योंकि मैंने तो गाड़ी को अभी तक हाथ भी नहीं लगाया है।
अरे मुझे लगता है मैं गलती से टच हो गया होऊंगा ना, इसलिए लाइट चालू हो गई होगी।
इतनी पुरानी गाड़ी है, तेरे टच करने से चालू हो जाएगी। कुछ भी बोलता है, क्या इसकी वायरिंग तो हिली हुई नहीं है?
अरे हाँ ये हो सकता है, मुझे लगता है इसकी वायरिंग ही हिली हुई है। चलो ना अभी जल्दी से।
अच्छा ठीक है चलो आ जाओ, फटाफट बैठो यार, मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, इतनी तेज लाइट जल रही है ना इसमें।
अब बस संभल के चलाना, गाड़ी भूतिया हो या ना हो, अगर एक्सीडेंट करवा दिया ना तो हम सब भूतिया हो जाएंगे।
चौप यार चिंता मत कर, मैं एकदम आराम से चलाऊंगा, मुझे पता है कि रात का टाइम है।
वैसे आपको क्या लगता है ये गाड़ी किसकी होगी?
जिस किसी की भी हो, फिलहाल इससे घर पर चलते हैं, कल सुबह आके लौटा देंगे, यही हमारे लिए ठीक रहेगा।
हाँ वैसे भी दूसरों की चीजें लेनी नहीं चाहिए।
नहीं ऐसी बात भी नहीं है, अच्छी गाड़ी होती तो रख भी लेता, पर इस खटारा का मैं क्या ही करूंगा, इससे अच्छा लौटा ही देता हूँ, वरना नाम खराब हो जाएगा।
हाँ ये भी है।
अरे आप बस जल्दी से घर पे पहुंचाओ ना, मुझसे तो रहा नहीं जा रहा है।
एक काम कर यहीं पर उतर जा।
वैसे हमारी गाड़ी है कहाँ पर?
अरे मैंने अपनी गाड़ी मैकेनिक को दे के रखी है, वो दो दिन से लेके बैठा है, दे ही नहीं रहा है।
अरे तो कैसे देगा जब तक गाड़ी ठीक नहीं होगी?
अबे दो दिन में ठीक नहीं हुई, ऐसा भी क्या हो गया हमारी गाड़ी को, इससे पहले भी खराब हो चुकी है।
आधे दिन में दे देता था वो।
अरे छोड़ो ना, आ जाएगी, इतना टेंशन मत लो।
मैं तो टेंशन ले भी नहीं रहा। चलो हम लोग पहुंच गए, जल्दी से गाड़ी को गैराज के अंदर घुसाते हैं। और ये देखो बच्चों, मुझे सुबह अच्छे से याद दिला देना कि ये गाड़ी हमें वापस करनी है। वैसे भी ये गाड़ी मुझे ठीक नहीं लग रही।
अरे मुझे लगता है ना ये गाड़ी वहां पर फेंकी हुई थी, हमें लौटाने की जरूरत नहीं है, इस गाड़ी को भंगार में दे देंगे।
नहीं, मेरी जिम्मेदारी है, जहां से उठाई थी वहीं पर रखूंगा। पता नहीं किसी ने पार्क ही कर दी हो।
अरे मुझे लगता है तुमने देखा नहीं था कि वहाँ आसपास कितना कचरा पड़ा हुआ था।
अरे मैं भी तो वही बोल रहा हूँ।
तुम लोग यार फिलहाल ये बहस बंद करो, अभी सोने जाते हैं वरना सुबह लेट हो जाएंगे। वैसे काफी देर हो गई है और मैं चल चल के काफी थक भी गया था।
अरे हाँ ये बात तो है, मेरे भी पैर दुख रही है।
तो चलो बच्चों गुड नाइट, सो जाना, मैं भी जा रहा हूँ सोने। चलो गाइस फाइनली सुबह हो गई। इतना बुरा सपना देखा ना मैंने, रात को पांच बार नींद खुल गई मेरी। अगली बार काश ऐसा सपना कभी ना आए। वैसे बच्चे कहाँ पर गए? Shinchan, चॉप, मिंचैन, अरे कहाँ पर हो? मुझे लगता है शायद ऊपर ही होंगे। Shinchan, चलो आवाज तो इसी साइड से आ रही है, ये रहे Shinchan.
अरे हम लोग यहाँ पर है।
यार तुझे पता है रात को मुझे इतना बुरा सपना आया ना, मैं बहुत डर गया था।
अरे हमें भी तो बताओ, ऐसा कौन सा सपना देखा आपने?
अरे वो जो गाड़ी हम लोग कल लेके आए ना, मैंने सपने में देखा कि वो गाड़ी अपने आप चालू हो गई, उसके बड़े बड़े दांत निकल आए और वो बहुत सारे जन को मार के फिर से पार्किंग में आके खड़ी हो गई है।
अरे क्या बात कर रही हो, ऐसा थोड़ी ना होता है।
हाँ ये एक बुरा सपना ही था, चलो कोई बात नहीं, अभी थोड़ी देर टीवी देखते हैं, मूड शांत हो जाएगा।
हाँ यार चॉप तू सही बोल रहा है, Shinchan चालू करना।
चैन से सोना है तो जाग जाओ। कल रात को हुआ था एक हादसा, कई लोगों की जान गई है और वहां पर पाई गई एक पुरानी गाड़ी जिसकी पुलिस को तलाश है, पर वो गाड़ी अचानक से वहां से गायब हो गई।
अरे Franklin भैया ये क्या, ये गाड़ी तो हमारी लाई हुई गाड़ी जैसी ही दिख रही है, आपका सपना तो एकदम सच हो गया।
नहीं यार ऐसा नहीं हो सकता।
एक काम करते हैं, चलो बाहर जाकर देखते हैं, देखना वो गाड़ी पक्की गायब होगी। मुझे तो अभी डर लगने लगा है, लगता है Franklin भैया एकदम सही बोल रही थी।
Shinchan यार मैं बाहर बाहर नहीं जा रहा, मुझे डर लग रहा है।
अरे चलो ना, डरने की क्या बात है।
अरे हाँ Franklin भैया कुछ नहीं होगा, चलो देखो अभी सब लोग इतना बोल रहे हैं, जल्दी से आ जाओ।
एक मिनट, पुलिस हमारे घर के बाहर क्या कर रही है? आ, सर क्या हुआ, कुछ गड़बड़ है?
हाँ बहुत बड़ी गड़बड़ है, हमें पता चला है रात को तुमने बहुत लोगों की जान ली है।
अरे सर दिमाग खराब नहीं हो गया आपका?
क्या बोला तुमने?
अरे नहीं नहीं, मेरे बोलने का मतलब मैं तो घर पर सो रहा था, मैं कैसे किसी की जान ले सकता हूँ?
तुम्हारी ये गाड़ी वहां पर पाई गई थी सेम नंबर प्लेट के साथ। हमें उल्लू बनाने की कोशिश मत करो। जब तुम्हें पता चला कि पुलिस आ रही है तुम वहां से भाग गए, पर तुम्हारी गाड़ी सीसीटीवी कैमरे में आ गई थी।
सर कसम से मुझे नहीं पता ये गाड़ी वहां पर कैसे आई, और ऊपर से ये तो मेरी गाड़ी भी नहीं है, मैं खाली रात को इसे एक दिन के लिए लेकर आया था।
अच्छा तुम बहुत ही शातिर हो, इस गाड़ी से क्राइम करने के बाद इसे वापस छोड़ कर आते ताकि तुम पर नाम ही नहीं आता, पर अब तुम नहीं बच सकते।
अरे नहीं नहीं, ऐसा कोई प्लान नहीं किया था, हमारे पास आने के लिए गाड़ी नहीं थी इसलिए मैंने ये उठा ली थी, मैं तो सुबह से वापस देके आने वाला था।
ये सब बहाने नहीं चलेंगे, तुम्हें हमारे साथ जेल जाना होगा।
क्या क्या
जेल?
हाँ, तुमने बहुत बड़ा क्राइम किया है।
सर मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, चाहिए तो मेरे भाइयों से पूछ लो।
अरे हाँ, Franklin भैया तो हमारे साथ सो रहे थे, ऐसा कैसे हो सकता है?
तुमने बच्चों को सिखा कर रखा है, मैं किसी की बात नहीं सुनने वाला हूँ। चुपचाप आके गाड़ी में बैठ जाओ और तुम इस गाड़ी को पुलिस स्टेशन लेकर आ जाना, इसे अपनी गिरफ्त में लेना है। Franklin जल्दी से आ जाओ।
अरे यार, पर मैंने कुछ किया भी नहीं था। Shinchan चॉप मिंचन अपना ध्यान रखना और इस गाड़ी से दूर रहना। मैंने पहले बोला था मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, आखिर में फंस गए ना, वो भी बिना बात के।
अरे कोई बात नहीं Franklin भैया, आप जल्दी से छूट जाओगी, आप गुनहगार हो।
Shinchan गुनहगार नहीं हूँ मैं, मैंने कोई क्राइम नहीं किया।
अरे हाँ, मेरे बोलने का भी वही मतलब था।
इसलिए बोलता हूँ स्कूल में ध्यान दिया कर यार। ऑफिसर मेरी बात का भरोसा कीजिए, मैं आपसे झूठ नहीं बोल रहा हूँ। मुझे नहीं पता वो गाड़ी किसकी है। ये गाड़ी रास्ते में पड़ी थी और हमारा घर बहुत दूर था तो हम ये गाड़ी लेकर आ गए। आप उस सीसीटीवी में चेक कर लीजिए, मैं उसमें बैठा भी नहीं होऊंगा।
हमें उल्लू मत बनाओ, तुम रात को निकले थे, सीसीटीवी में पूरी फुटेज नहीं आई है।
अरे यार इसमें भी मेरी गलती।
अरे सर हमारी बात सुनिए ना, हम यहाँ पर अकेले अकेले क्या करेंगे, हमें भी इस गाड़ी में अपने साथ ले जाइए।
तुम्हें क्या लगता है वहाँ पर कोई पार्टी चल रही है?
अरे नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, हमें Franklin भैया से मिलना है। क्या बोलती हो? अरे हाँ Shinchan भैया, आप एकदम सही बोल रही हो, वो बहुत अकेले होंगे।
हाँ मुझे भी लगता है जाना चाहिए।
देखा सर, हम सब आने को रेडी है, प्लीज हमें अपने साथ ले जाइए, हमें Franklin भैया से बात करनी है।
अच्छा ठीक है, पर तुम में से कोई मस्ती नहीं करेगा, मेरी बात को ध्यान में रखना। चलो अभी टाइट पकड़ कर बैठना, ये गाड़ी बहुत ही पुरानी है, इसके तो सीट बेल्ट भी ढंग से नहीं लग रहे।
अरे ये गाड़ी पुरानी नहीं भंगार है, खाली इस पर स्टिकर लगाया गया है।
हाँ मुझे भी यही लगता है।
अरे वैसे एक बात बताओ ना, मुझे कब से कंफ्यूजन था।
हाँ हाँ पूछो, क्या पूछना है?
आप लोग जो पुलिस की गाड़ी घुमाते हो उसके पेट्रोल का पैसा कौन देता है?
उसके पेट्रोल का तो गवर्नमेंट ही देगी ना, हम अपनी जेब से कैसे भरेंगे?
अरे मुझे लगा ऐसे ही पूछ लेता हूँ।
Shinchan यार क्या पागलों जैसे सवाल पूछ रहे हो, यहाँ पर इतनी बड़ी मुसीबत है।
अरे तो क्या हो गया चॉप, खुद का कंफ्यूजन दूर भी ना करूँ, कल को उठ के मुझे किसी ने पूछ लिया तो समझो मेरे बच्चों ने ही पूछ लिया तो।
अरे तुम अभी खुद बच्चे हो, इतनी आगे की मत सोचो, उसको बहुत टाइम है।
अरे तो भी मुझे टीचर ने सिखाया था कि अपने फ्यूचर का सोच कर रखो, तुम्हें क्या करना है और क्या नहीं।
अरे तो वो फ्यूचर का मतलब था तुम्हारी जॉब, तुम्हारा करियर, तुम्हें क्या बनना है।
अरे मुझे तो अच्छा सा हस्बैंड बनना है।
तुमसे बात करके मतलब ही नहीं है, छोड़ो जाने दो।
अरे अभी बहस करना बंद करो, हम लोग पुलिस स्टेशन पहुंच गए हैं।
हाँ तुम लोग बहुत ही अजीब बच्चे हो, कैसी कैसी बातें करते हो। आज से पहले मैंने किसी भी बच्चे को ऐसी बात करते नहीं सुना। अब ये गाड़ी यहाँ पर पैक हो जाएगी, यहाँ से निकलेगी नहीं।
अरे अंकल प्लीज मुझे Franklin भैया से मिलने दो ना।
अच्छा ठीक है, हम तुम्हें मिलने देंगे, पर पहले ये बताओ, रात को तुम्हारे Franklin भैया वो गाड़ी लेके निकले थे ना?
अरे नहीं, हम झूठ नहीं बोल रहे थे, वो सच्ची में हमारे साथ सो रहे थे, आपको कोई गलतफहमी हो रही है।
मुझे लगता है इन बच्चों को बहुत ही अच्छे से ट्रेन किया हुआ है।
अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, मुझे तो मेरी टीचर ट्रेन नहीं कर पाई, Franklin भैया क्या ट्रेन करेंगे, वो तो खुद पढ़े लिखे अनपढ़ है।
अरे ये बच्चा तो बहुत ही बदतमीज लग रहा है। ठीक है चलो तुम लोग जाकर मिल सकते हो।
अरे ये हुई ना बात, बेचारे Franklin भैया पता नहीं क्या कर रही होंगी। चौप अभी हम उनसे मिलने जा सकते हैं।
हाँ तो फिर चलते हैं ना।
बच्चों यार मैंने तुम्हें कहा था घर पर रहना, तुम लोग यहाँ पर क्या करने आए हो?
अरे Franklin भैया हम तो आपसे मिलने आए थे।
हाँ जरा देखे तो सही आपका हाल कैसा है।
अरे क्या Franklin भैया आपको मजा आ रहा है क्या वहाँ पर?
Shinchan तुझे क्या लगता है यहाँ पर ये लोग मुझे कोई दावत देंगे? तुझे भी आना जेल के अंदर तो बोल दे।
अरे नहीं नहीं, मुझे लगता है यहाँ पर मच्छर बहुत काटते होंगे और यहाँ पर तो एसी भी नहीं है।
एसी छोड़ दे या पंखा भी नहीं है। अब बकवास बंद करो और यहाँ से जाओ।
अरे हाँ हाँ जा रही है, एक तो मिलने आए, ऊपर से ये सब बोल रही हो हमें।
अब मेरी बात ध्यान से सुनो, घर पर जाओ आराम से, बाहर से कुछ खाने का मंगा लेना और फिर सो जाना, सुबह स्कूल है तुम्हारी।
अच्छा ठीक है चलो बाय बाय।
चलो गाइस बच्चे तो गए, अब पता नहीं हम यहाँ से कब निकलेंगे। वो गाड़ी का सीन पता करना पड़ेगा, ऐसे कैसे हो सकता है? वो गाड़ी कोई क्यों चुरा कर जाएगा, वो भी मेरे घर से? या तो वो गाड़ी सच्ची में भूतिया है या तो ये किसी का प्लान था। पर मुझे कौन फंसाना चाहता होगा यार, मेरी तो किसी से दुश्मनी भी नहीं है। मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है गाइस यार, आपको क्या लगता है ये किसी का प्लान था या एक गाड़ी भूतिया है? चलो अब सड़ते रहो यहाँ पर, काम काज तो कुछ है नहीं। एक काम करता हूँ सो जाता हूँ, सोने भी नहीं होगा यार, इतने मच्छर है, पंखा भी नहीं चालू।
अरे चॉपर मिंचन, Franklin भैया ने हमें कहा था कि आज बाहर से मंगा लेना, जल्दी से बोलो क्या मंगाना है।
अरे कुछ भी मंगा लो ना, पेट भरना है खाली।
अरे हाँ Shinchan भैया मुझे कुछ भी चलेगा, एक काम करता हूँ जल्दी से फोन करता हूँ, आज पिज्जा मंगा लेते हैं। अरे उठा लो। Hello uncle.
हाँ बोलो।
अरे इस एड्रेस पर तीन पिज्जा भेज देना ना, विद एक्स्ट्रा चीज।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है, मैं भिजवाता हूँ। मीडियम साइज या लार्ज साइज?
अरे जो सबसे बड़ी साइज आती है ना वो वाली, मुझे बहुत सारा पिज्जा खाना है।
अच्छा ठीक है।
चलो मैंने ऑर्डर कर दिया है, पिज्जा कुछ ही देर में आ जाएगा। वैसे एक बात बताओ तुम दोनों जन, वो गाड़ी अपने आप वहाँ पर कैसे पहुँच सकती है और वापस आ भी गई? पक्का कुछ तो गड़बड़ है। मुझे लगता है हमें इस बात का पता करना चाहिए, वरना तो Franklin भैया कभी भी नहीं छूट पाएंगे।
अरे यार तुम्हारा पिज्जा कब आएगा, मुझे तो नींद आने लगी है।
अरे यार ऐसा कैसे हो गया? चलो एक काम करते हैं, दरवाजे के बाहर जाकर खड़े रहते हैं, वो पिज्जा वाला थोड़ी देर में आ जाएगा। चले चलो फटाफट। पता नहीं इसने इतनी देर कैसे लगा दी, लगता है ट्रैफिक में फंस गया होगा। आज तो बाकी पिज्जा खाऊंगा। अरे बाप रे ये क्या, ये गाड़ी यहाँ पर कैसे आ गई? वो पुलिस अंकल तो इसे लेकर चले गए थे, उसे हमारे सामने वहाँ पर पार्क की थी। अब मुझे डर लग रहा है ये गाड़ी अपने आप कैसे आ सकती है। अरे हाँ Shinchan भैया, हम भी तो साथ में गए थे, उन्होंने गाड़ी को अंदर पार्क करके लॉक कर दिया था। ये गाड़ी अपने आप यहाँ पर कैसे आ सकती है? और इसकी तो लाल लाइट भी चालू है, ये फिर से अपने आप चालू हो गई। पक्का कोई तो चीज इसमें भूतिया है। अभी हमें क्या करना चाहिए?
अरे पहले तो पिज्जा वाले का वेट करते हैं, उसके बाद देखते हैं क्या करना है। मैं तो बोलता हूँ फिलहाल घर के अंदर चलो।
अरे नहीं चॉप, उससे भी कोई फायदा नहीं होगा। एक काम करता हूँ, पुलिस अंकल को कॉल कर देता हूँ। हेलो सर मेरी बात सुनिए।
कल रात को जो आप गाड़ी यहाँ से लेकर गए थे ना, वो वापस से यहाँ पर आ गई है।
ये तुम क्या बात कर रहे हो?
अरे मैं एकदम सच बोल रहा हूँ, ये गाड़ी मेरे आंखों के सामने खड़ी है, पता नहीं कैसे हो गया, इसे कौन यहाँ पर लेकर आया है। अब जल्दी से यहाँ पर आ जाओ प्लीज।
अच्छा ठीक है, तुम वही रुको, हम आते हैं।
चलो मैंने पुलिस अंकल को बता दिया है, वो थोड़ी देर में यहाँ पर पहुँच जाएंगे और ये गाड़ी यहाँ से लेकर चले जाएंगे।
तुमने एकदम सही किया shinchan, हमें यही करना चाहिए था। शायद इससे Franklin भैया के भी मुसीबत कम हो जाए। अब पुलिस अंकल हमारी बात समझेंगे।
चॉप तुमने एकदम सही कहा, काश के ऐसा ही हो।
मेरी बात सुनो, मुझे सच सच बताओ, तुम तो यहाँ पर हो तो उस गाड़ी को कंट्रोल कैसे कर रही हो? मुझे झूठ नहीं सुनना, मेरा दिमाग खराब हो गया है।
सर ऐसा हो ही नहीं सकता, मैं तो आपके आग के सामने ही हूँ और वो गाड़ी जितनी खटारा है आपको लगता है उसमें इतनी टेक्नोलॉजी होगी कि मैं उसे कंट्रोल कर पाऊँ।
हमें उल्लू बनाना बंद कर दो, वरना तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा।
सर मेरी बात का भरोसा कीजिए, आपको बहुत बड़ी गलतफहमी हो रही है, मैंने कुछ भी नहीं किया है।
लगता है ये ऐसे नहीं मानेगा, चुपचाप अपना मुंह खोलो वरना मुझे दूसरा इलाज करना होगा।
सर मैं कसम खा के कहता हूँ, मुझे उस गाड़ी के बारे में कुछ भी नहीं पता। मैंने वो गाड़ी रैंडमली उठाई थी, वो कैसे वहां पर पहुंची, किसने ये सब किया, मुझे कुछ नहीं पता। प्लीज मुझे जाने दीजिए यहाँ से, मैं निर्दोष हूँ।
मुझे लगता है इसे सबक सिखाना ही होगा। मेरी बात सुनो, इसकी तब तक पिटाई करो जब तक ये अपना मुंह ना खोल दे।
आ, अरे पर मैंने तो सब कुछ बोल दिया है।
मारो इसे।
सर आउच, सर मैं सही बोल रहा हूँ, आउच सर मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ।
काफी ढीठ है, अभी भी सच नहीं उगल रहा है। मारो इसे, मारते रहो।
सर यार मैंने कुछ भी नहीं किया, प्लीज छोड़ दो, मुझे बहुत दर्द हो रहा है यार। आउच, धीरे यार, थोड़ा धीरे।
अभी भी वक्त है, बता दो, वरना तुम्हारे साथ इससे भी बुरा हो सकता है। कई लोगों की जान गई है, हमें पता करना ही होगा।
अरे अंकल आप कहाँ पर रह गए थे? हम लोग कब से आपका इंतजार कर रहे हैं। एक तो बाहर खड़े खड़े हमें इतना डर लग रहा है, मैं आपको क्या बताऊं।
अरे वो सब छोड़ो, एक बात बताओ, ये गाड़ी तुम्हें कहाँ से मिले?
अरे ये ये तो कल रात को हमें गांव से लेकर आई थी।
तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? ये गाड़ी श्रापित है, इसे जो भी छूता है उसके साथ बुरा ही होता है। अगर मुझे पता होता तो यहाँ मैं पिज्जा की डिलीवरी करने ही नहीं आता।
अरे ऐसा भी क्या है इस गाड़ी में?
बस इतना समझ लो, ये एक शैतानी गाड़ी है, एक भूतिया गाड़ी।
अरे अंकल प्लीज हमें डराओ मत, वैसे भी हमारा दिमाग खराब हुआ पड़ा है।
जब तक ये गाड़ी यहाँ पर रहेगी तुम्हारे साथ बुरा ही होगा, और ये गाड़ी जल्दी से जाती भी नहीं है, लौट कर आ जाती है।
अरे बाप रे गाइस, ये क्या बोल रहा है? अगर आपको भी जानना है कि इसके आगे क्या होता है तो जल्दी से कमेंट करो पार्ट टू। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करो, नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। उसी के साथ हमें FOLLOW कर लेना Instagram पर, आईडी स्क्रीन पर आ रही होगी या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। तो चलिए मैं मिलूंगा आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद।